Hello guys, welcome to my channel. Guys UP triple C PT के प्रैक्टिस सेट में आपका स्वागत है। गाइस बहुत सारे लोग कह रहे थे कि Ankit bhati सर का प्रैक्टिस सेट यहाँ पे कराया जाए, तो चलिए शुरू कर लेते हैं, इनका प्रैक्टिस सेट ले लेते हैं। तो गाइस इनके प्रैक्टिस सेट में टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट है, तो आपके पास समय कम बचा हुआ है, तो जितने मुझे कराने हैं, जो मैं करा पाऊँगा उतने मैं आपके लिए करा दूँगा, ठीक है। तो इसको रिस्पांस आपको अच्छा देना है, कितना अच्छा रिस्पांस रहता है उसी पर डिपेंड करेगा कि आगे आपको इसके प्रैक्टिस सेट कराने हैं या फिर नहीं कराने हैं। चलिए देख लेते हैं। इससे पहला प्रश्न, उससे पहले बता दूं कि मैं बहुत सारे प्रैक्टिस सेट यहाँ पर करा चुका हूँ, तो उनको सबको जाकर देखना ना भूलें क्योंकि समय आपके पास बहुत कम बचा हुआ है। तो गाइस यहाँ जो प्रैक्टिस सेट है इसको वहाँ बहुत बढ़िया से कैटेगराइज किया गया है, जिस तरीके से इसका सिलेबस दिया हुआ है। तो गाइस पहला प्रश्न यहाँ पे भारतीय इतिहास से ले लेते हैं। भारतीय इतिहास में जो चीज़ें पूछी गई हैं उसमें यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न पूछा गया है कि रज्जुक कौन थे। तो रज्जुक कौन होते थे? तो ये होते थे मौर्य शासन में अधिकारी। रज्जुक जो होते थे मौर्य शासन में अधिकारी हुआ करते थे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देखिए, अगला कहता है दो में कि वह संत जिसने अशोक को बौद्ध धर्म की प्रति आकर्षित किया था, तो वह कौन से संत थे जिसने अशोक को बौद्ध धर्म की तो और आकर्षित किया था? पता होगी अशोक जो बहुत बड़ी जो कलिंग की युद्ध था उसमें इनका हृदय परिवर्तन हो गया था। तो दो का राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि उपगुप्त जो थे ये इनके एक तरीके से संत हुआ करते थे जिन्होंने कहा था कि आप बौद्ध धर्म अपना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दिलवाड़ा मंदिर जो है वो आप सभी को पता होगा कि कैसे कहते हैं, राजस्थान का दिलवाड़ा मंदिर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान। राजस्थान में है दिलवाड़ा मंदिर, इसको याद रखें। क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? तो देखिए रजिया बेगम जो थी उनको सत्ता से हटाने में किसका हाथ था सबसे ज़्यादा? तो गाइस वो देख लेते हैं, वो यहाँ पे था तुर्कों का, क्योंकि तुर्कों का यह मानना था, जैसे चालीसा का गठन हुआ था तो तुर्कों का यह मानना था कि एक महिला कैसे शासन कर सकती है हम लोगों के ऊपर, इसी वजह से यहाँ पर रजिया बेगम को इससे हटाने का इन्होंने पूरा प्लान बनाया था। उसके बाद इनकी और इनके पति की हत्या कर दी गई थी। क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है कि मुगल चित्रकला शासनकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची थी। मुगल चित्रकला जब किसके शासनकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची थी? तो गाइस इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जहांगीर। देखिए जहांगीर जी थे वो चित्रकला के बहुत ही यहाँ पर फेमस थे, यानी कि उनको बहुत ही शौकीनी थी इस चीज़ की, इसीलिए यहाँ पर इनके शासनकाल में जो चित्रकला थी वो बहुत ही ऊंचाइयों पर पहुंची थी। देखिए एक प्रश्न आता है कि राजा रवि वर्मा किस चीज़ से संबंधित है? तो वो चित्रकला से ही संबंधित है, इसको याद रखें। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं। अगले प्रश्न किस चीज़ से हैं? भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से पांच प्रश्न आने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। छठा कहता है कि तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? देखिए जो बाल गंगाधर तिलक हैं इनको भारतीय असंतोष का जनक कहा गया था, तो कब कहा गया था? तो किसने कहा था? इसको कहा था छह का जो राइट आंसर वैलेंटाइन सेरोल के द्वारा इसको कहा गया था, ठीक है।
तो ये इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सात कहता है कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही, यह कथन किसने कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है, यह कथन जो कहा गया था वह कहा गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा। ये वही लॉर्ड कर्जन है जिसने बंगाल का विभाजन किया था 1905 में, इसको याद रखिएगा, लॉर्ड कर्जन ने कहा था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगर आठ की बात कर लेते हैं तो आठ में कहा गया कि पील कमीशन की नियुक्ति किस मामले की जांच हेतु की गई थी। देखिए जो एक पील कमीशन बना हुआ था उसको यहाँ पर किसके लिए किया गया था, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लिए इस कमीशन की यहाँ पर नियुक्ति करी गई थी। और यहाँ पे एक यहाँ पे हंटर कमीशन बना हुआ था, याद रखिएगा हंटर कमीशन किसके लिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए बना था, लेकिन पील कमीशन जो है वो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जाँच हेतु बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? तो सत्यार्थ प्रकाश जो रचना है वो आप सभी को पता होना चाहिए कि दयानंद सरस्वती की है। दयानंद सरस्वती की एक रचना है सत्यार्थ प्रकाश, इनका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दस कहता है कि साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो आपने एक नारा सुना होगा साइमन गो बैक, तो वह यहीं से स्टार्ट हुआ था जब साइमन कमीशन आया था। एक्चुअली इसमें हुआ या क्या था, साइमन कमीशन जब आया था उसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, सारे के सारे सदस्य जो अंग्रेज थे, इसीलिए यहाँ पर मेन रूप से इसका जो है बहिष्कार किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा तीन फरवरी 1928 में। तीन फरवरी 1928 में ये आया था, इसको याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ भूगोल के प्रश्नों की बात कर लेते हैं तो ग्यारह में कहता है कि निम्न में से कौन सी राजधानी डेन्यूब नदी पर स्थित है। एक डेन्यूब नदी है तो इस पर कौन सी राजधानी स्थित है, ऐसा पूछा जाता है कि जैसे डेन्यूब नदी पर कौन सा यहाँ पर शहर स्थित है, इस तरीके के प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा डी, वो कहता है कि रोम, यानी कि रोम जो इटली की राजधानी है रोम, वो डेन्यूब नदी पर स्थित है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, ये सभी लोगों को पता होना चाहिए, ग्रीनलैंड है। तो ग्रीनलैंड अगर आप मैप में देखते हैं तो आपको कहाँ पे दिखाई देगा, उत्तरी अमेरिका जो है उसके साइड में दिखाई देगा ग्रीनलैंड, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे कहता है तेरह में कि शंकुधारी वन निम्न में से कहाँ पर पाए जाते हैं? तो शंकुधारी वन जो होते हैं उनकी विशेषता ये होती है वो शंकुआकार होते हैं, इस वजह से होते हैं क्योंकि वहाँ पर जो बर्फ़ वगैरह गिरती है तो बर्फ़ उन पर रुके ना, वो सीधे नीचे आ जाए तो पेड़ पे कोई प्रभाव नहीं पड़े। तो क्या होता है शीतोष्ण क्षेत्र में, शीतोष्ण क्षेत्र का मतलब होता है जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ठंडी होती है, बर्फ़बारी होती है, वहाँ पर शंकुधारी वन पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौदह कहता है कि निम्नलिखित देशों में से किस देश में सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है? तो इनमें से कौन सा एक देश है जहाँ पर सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है और ठंड में चार चाँद लग जाते हैं? तो चौदह की अगर बात कर लेते हैं तो वह नॉर्वे। नॉर्वे एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर सर्दियों के मौसम में भारी वर्षा होती है, ये इसको सामना करना पड़ता है। तो नॉर्वे देखिए बहुत ही एक अच्छी कंट्री है, यहाँ पर जितनी भी रैंकिंग आती हैं आप देख सकते हैं, जितनी भी रैंकिंग होती है नॉर्वे हमेशा उसमें टॉप करता है या फिर टॉप थ्री में बना जरूर रहता है।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं पंद्रह कहता है कि भूगोल में नव नियतिवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो भूगोल में जो नव नियति के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था वो किया गया था यहाँ पर बी यानी कि जी टेलर के द्वारा। तो जी टेलर जो थे उन्होंने नव नियतिवाद का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं अगले कहाँ से आएंगे, वो आएंगे भारतीय अर्थव्यवस्था से। तो भारतीय अर्थव्यवस्था इंपॉर्टेंट पाँच नंबर आपको आना है। अब सोलह में कहा गया कि हरित सोना क्रांति किससे संबंधित है? तो हरित सोना क्रांति जो संबंधित थी गाइस वो यहाँ पे संबंधित थी बांस उत्पादन से। तो बांस उत्पादन से क्या संबंधित थी? हरित सोना क्रांति, इसको याद रखिएगा। आप जैसे ब्लू क्रांति पढ़ते हैं, फिर पीली क्रांति, फिर इसे यहाँ पे इसी तरीके क्रांतियाँ जो है, इसमें एक क्रांति है हरित सोना क्रांति, तो बांस उत्पादन से संबंधित है, इसको याद रखिए। बांस सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? पूर्वी राज्यों में। पूर्वी राज्य से आसाम वगैरह है, अरुणाचल प्रदेश, वहाँ पे बांस की खेती या फिर बांस बहुत ज़्यादा पाया जाता है। एक चीज़ और बता दें कि बांस जो है सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली एक घास है, ना कि ये पेड़ पौधा है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सत्रह कहता है कि काम के बदले अनाज कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया था? तो काम के बदले अनाज किस कार्यक्रम के किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया? तो सत्रह का राइट आंसर है ओ ए है, यानी कि पांचवी पंचवर्षीय योजना में क्या किया गया था? काम के बदले अनाज, इस सेवा को प्रारंभ किया गया। और यहाँ पर देखिए गरीबी रेखा पर सबसे ज़्यादा जोर किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो वो थी पांचवी पंचवर्षीय योजना। ये भी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह कहता है कि इनमें से कौन सा निजी बैंक है? अब निजी बैंक क्या होता है? जिसके राष्ट्रीयकरण नहीं हुआ है, ठीक है, तो वो एक निजी बैंक के अंतर्गत आते हैं। तो अट्ठारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जम्मू एंड कश्मीर बैंक जो है वो निजी बैंक के तहत आती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे उन्नीस कहता है कि डॉक्टर वर्गीज कुरियन के जन्मदिन को किस रूप में मनाया जाता है? तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन को पहले हम जानते हैं किस लिए जाना जाता है, तो इनको यहाँ पर जो क्रांतियाँ हुई, जैसे कोई हरित क्रांति है, तो इससे रिलेटेड ये रहते हैं। तो यहाँ पर देख लिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेशनल मिल्क डे। तो नेशनल मिल्क डे के रूप में इनको जाना जाता है। और यहाँ पे एक चीज़ जो आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि जो आपका मिल्क डे है वो किस चीज़ से, ऑपरेशन फ्लड से संबंधित है, दुग्ध उत्पादन, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बीस कहता है कि योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बताया बताया था? तो योजना आयोग को जो आर्थिक मंत्रिमंडल बनाया बताया था वो किसने बताया था? बीस का राइट आंसर हो जाएगा अशोक चंदा। अशोक चंदा ने इसको बताया था। योजना आयोग जो अब नीति आयोग के नाम पे हो गई है दो हज़ार पंद्रह में, जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तो वो रहेंगे भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन थे। तो इक्कीस में कहता है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो जो संबंधित है वो किस चीज़ से संबंधित है, 21 में देखें तो उसमें कहा गया है कि राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से ये संबंधित है अनुच्छेद दो सौ उनचास। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं 22 कहता है कि अनुच्छेद 108 के अंतर्गत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है। तो अनुच्छेद 108 में क्या किया जाता है ये भी प्रश्न पूछा जाता है। तो देखिए जो संयुक्त बैठक होती है वो यहाँ पर अनुच्छेद 108 के द्वारा तय करी जाती है और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा, राष्ट्रपति द्वारा जो है इस बैठक की अध्यक्षता करी जाती है, इसको याद रखें। क्वेश्चन नंबर बुला बताया जाता है 23 में कहता है कि केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवादों का निर्णय करने की शक्ति उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। तो अब यहाँ पे देखिए, देखिए जो आपके केंद्र और राज्य में विवाद होते हैं उसका जो उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार में आता है, 23 का राइट आंसर यानी कि मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत ये चीज़ें आती हैं कि वह केंद्र और राज्यों के विवादों का निपटारा करे या फिर उसका समाधान दे। क्वेश्चन नंबर चौबीस कहता है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले कहाँ पर लागू की गई, सबसे पहले किस राज्य में लागू करी गई थी। तो पंचायती राज व्यवस्था 24 का राइट आंसर सी, राजस्थान के नागौर जिले में सबसे पहले यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था। इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न इससे रिलेटेड संविधान का संशोधन कौन सा है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, और यहाँ पे समिति कौन सी है, बलवंत रे, बलवंत राय मेहता समिति, ये इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 40 में आपको पंचायती राज व्यवस्था के बारे में भी बताया गया है। तो इतने एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको बताते चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 कहता है कि अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए किस अतिमान यानी कि मॉडल की अनुशंसा की थी। तो अशोक मेहता समिति के हमने अभी बात करी, ठीक है। तो यहाँ पर ये त्रिस्तरीय जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। 25 का राइट आंसर क्या होगा, माफ कीजिएगा त्रिस्तरीय बाद में आया था, ठीक है। अशोक मेहता समिति जो है उन्होंने क्या किया था, द्विस्तरीय की मांग करी थी, लेकिन इसको यहाँ पर इनको नहीं स्वीकारा गया था। इसके बाद जो इस समय चल रही है वो त्रिस्तरीय अशोक मेहता समिति यानी कि त्रिस्तरीय मॉडल है अपने पंचायत, पंचायती राज का। तो इसको याद रखिएगा, अशोक मेहता के लिए द्विस्तरीय है। थोड़ा सा कन्फ्यूजन इसमें आपको भी हो सकती है और मुझे भी हो गई। चलिए क्वेश्चन नंबर अगले देख लेते हैं। अब क्या है, समान विज्ञान से, समान विज्ञान के 5 प्रश्न आपके एग्जाम में आने हैं। देखिए प्रैक्टिस सेट है जो बहुत अच्छे से डिजाइन किया गया, हर एक चीज़ को कैटेगराइज किया गया है, तो आप इसको लाइक कर सकते हैं वीडियो अगर पसंद आए तो। 26 में कहता है कि मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है। तो पाचन का जो अधिकांश भाग है किस अंग में संपन्न होता है, तो 26 कहता है यहाँ पर सी यानी कि छोटी आंत में सबसे ज़्यादा पाचन होता है। और यहीं से यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका नाम तो छोटी आंत है लेकिन छोटी होती नहीं है, ये लगभग साढ़े छः से साढ़े सात मीटर के आसपास होती है हमारे शरीर में। और यहाँ पे एक प्रश्न पूछा जाता है कि मानव शरीर में पाचन कहाँ से स्टार्ट हो जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि मुंह से ही पाचन स्टार्ट हो जाता है, इसको याद रखें। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कहता है कि पिनियल ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है, तो पिनियल ग्रंथि जो है वो मस्तिष्क में स्थित होती है। और यहाँ पे एक पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, वो भी मस्तिष्क में स्थित होती है। और एक हाइपोथैलेमस ग्लैंड होती है, वो क्या करती है, हमारे बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं अट्ठाईस कहता है कि पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है। तो पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता जो होती है मुख्य वह क्या है, तो पारा आपको पता है कि रूम टेम्परेचर पे भी लिक्विड में रहता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, उच्च संचालन शक्ति होती है, इसकी सबसे ज़्यादा जो संचालन शक्ति होती है इसी वजह से इसको यहाँ पे थर्मामीटर वगैरह में भी यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस कहता है निम्नलिखित में से गैस मिश्रण में से कौन सा वेल्डिंग के लिए उपयोग किया जाता है, तो गैस मिश्रण में जो वेल्डिंग के लिए उपयोग किया जाता है, देखिए जो वेल्डिंग की जाती है उसमें दो चीज़ें यूज करी जाती हैं, उसमें दो गैसों का मिश्रण होता है, तो उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि कहता है कि ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस जो होती है वो यहाँ पर यूज की जाती है वेल्डिंग के लिए। तो ऑक्सीजन तो इम्पोर्टेंट है ही है, एसिटिलीन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है वेल्डिंग के लिए। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं गाइस। तो गाइस क्वेश्चन नंबर तीस में कहता है कि निम्नलिखित में से एथेनॉल किससे प्राप्त किया जाता है। तो गाइस देखिए तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, गन्ना। तो सभी को पता है कि जो एथेनॉल होती है, जो कच्ची दारू बनती है, वो या तो आपकी गन्ने से बनती है या फिर चावल से बनती है, लेकिन यहाँ पे जो एथेनॉल मुख्यतः होता है वो गन्ने से प्राप्त किया जाता है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो तीस प्रश्न हो गए। अब चलिए प्रारंभिक गणित के लेकर, तो प्रारंभिक गणित में क्या है, आपको पाँच अंकों का यहाँ पे गणित पूछा जाएगा, तो इनको जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। इसी लेवल का आपका पेपर आएगा, ये मत सोचिएगा क्योंकि भैया क्योंकि ये प्री है, ये ट्रेलर है, मूवी तो बाद में आएगी, तो वो टफ हो सकती है। तो गाइस इसके पहले प्रश्न में नज़र डालते हैं तो कहता है यहाँ पे रूट आठ minus root four root two, यहाँ पे इस वैल्यू दी है, तो इसको क्या करना है, सिंपल सा सिंप्लीफिकेशन के तरीके से सॉल्व करना है। तो हम इसको आगे अगर लिख सकते हैं, किस तरीके से लिख सकते हैं, टू रूट टू लिख सकते हैं कि नहीं, रूट आठ को बिल्कुल ले सकते हैं क्योंकि चार दूना आठ होता है तो चार का स्क्वायर दो हो जाएगा तो वो बाहर आ जाता है। अब यहाँ पे अगला क्या लिख सकते हैं कि फोर को क्या लिख सकते हैं, फोर को यहाँ पे टू लिख सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि चार का स्क्वायर जो होता है वो दो होता है, दो का स्क्वायर चार होता है, तो इस तरीके से लिख देते हैं। अब आगे क्या हो जाएगा, रूट टू लिख लेते हैं। अब ये हमारा इस तरीके से इसका सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अब इसके आगे क्या सिंप्लीफिकेशन हो जाएगा, अब इसके आगे क्या हो जाएगा भाई, देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, रूट टू माइनस टू, ये आपका राइट आंसर आ गया। बहुत आसान, देख लीजिए कितना आसान सा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब यहाँ पे अगला प्रश्न देख लेते हैं, ये भी सिंप्लीफिकेशन का है, तो ये भी बहुत आसान सा है, तो इसको आप अपने हिसाब से कर लीजिए, कुछ नहीं आपको करना है, सिर्फ आपको पक्षांतर करना है। यहाँ पे एक्स मान सकते हैं इसको क्वेश्चन मार्क की जगह, उसके बाद यहाँ पे इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो बत्तीस का आपका राइट आंसर आ जाएगा आराम से, ठीक है। तो इसको आप कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देख लेते हैं तैंतीस वाला, तैंतीस को मैं करा देता हूँ। तैंतीस में कहता है कि बारह व्यक्तियों का औसत आयु दो व्यक्तियों की जगह इक्कीस वर्ष एवं पच्चीस वर्ष के दो नए व्यक्तियों के आ जाने से दो वर्ष बढ़ जाती है, तो दो नए व्यक्तियों की औसत आयु क्या होगी, ये भी आसान सा है। अब इसमें क्या करना है आपको, मान लीजिए कि जो बारह व्यक्तियों का औसत आयु वो एक्स है, तो हमने मान लीजिए कि क्या माना, बारह व्यक्तियों की औसत आयु एक्स मान लिया है। अब जो इसमें वृद्धि हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, अब जो वृद्धि होगी क्या हो जाएगा, बारह इंटू दो व्यक्तियों की बढ़ा तो बारह दूनी चौबीस, तो चौबीस की यहाँ पे वृद्धि हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला कि, कि दो नए व्यक्तियों आ जाने से दो वर्ष बढ़ जाती है, तो दो नए व्यक्तियों के आ जाने से दो वर्ष बढ़ जाती है। तब आप क्या करेंगे, तब इसको क्या करेंगे, इक्कीस है और उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगी प्लस पच्चीस, तो इक्कीस प्लस पच्चीस ये आपका देख लीजिए यहाँ पे दिए हुआ है, तो इसको आपस में जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, ये आपका हो गया छियालीस, और छियालीस और चौबीस का जो टोटल कितना हो जाएगा वो हो जाएगा सत्तर। अब यहाँ पे बोला गया कि दो व्यक्तियों का औसत आई, तो सत्तर को दो से डिवाइड कर देंगे तो पैंतीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए चौंतीस वाला तो बहुत ही हलवा प्रश्न है, पाँच सौ का पचहत्तर परसेंट का बीस परसेंट, तो पाँच सौ का पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट का मतलब क्या होता है, हंड्रेड होता है, और इसका बीस परसेंट। अब इसको इसको सॉल्व कर लीजिए, एक जीरो दस काटा, दो जीरो दस काटा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये इतना कट जाएगा, पाँच से यहाँ पे कट जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है। अब यहाँ पे पंद्रह पचे पचहत्तर आपका राइट आंसर होगा। कितना आसान सा प्रश्न है, यहाँ पे देख सकते हैं पचहत्तर का। अब यहाँ पे अगला देख लेते हैं, अगले में भी आपको बहुत आसान है। अब यहाँ पे देखिए अट्ठाईस बटे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, उसका क्वेश्चन मार्क है, फिर क्या बोला है एक सौ बारह दिया हुआ है। अब यहाँ पे क्या करेंगे गाइस, क्वेश्चन मार्क को हम अगर एक साइड लाइन जाएंगे तो क्या हो जाएगा, वो क्वेश्चन मार्क स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे एक्स भी मान सकते हैं। अब क्या हो जाएगा, अट्ठाईस अट्ठाईस हो गया, इधर एक सौ बारह हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे एक सौ बारह के अगर फैक्टर करते हैं, चलिए हम एक एक्स मान लेते हैं, ये, ये क्वेश्चन मार्क की जगह हमने एक्स रख दिया, कोई दिक्कत नहीं होती है। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर हो गया तो अट्ठाईस, एक सौ बारह को क्या लिख सकते हैं, अट्ठाईस गुणे चार लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि यही तो आज का आएगा, तो फैक्टर तो हम कर रहे हैं। अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसके आगे सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस गुणे दो गुणे दो। अब यहाँ पे स्क्वायर है तो इसका जब स्क्वायर हो जाएगा टोटल तो आपका क्या बचेगा, सिर्फ ये बचेगा, एक अट्ठाईस बचेगा, एक यहाँ पे दो बचेगा, तो छप्पन इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो इसको आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ही आसान से प्रश्न थे। अब यहाँ पे क्या गैस कहता है, ग्राफ व्याख्या विश्लेषण के है, तो ग्राफ जो आपके बीस नंबर का आना है डी आई का, ये हम लास्ट में करेंगे, उससे पहले जो आपका अलग पोर्शन है, ठीक है, वो कर लेते हैं, क्योंकि हमारा एक फ्लो बना रहेगा जिसमें हम पहले जी एस जनरल या फिर ये सबके प्रश्न करेंगे, उसके बाद यहाँ पे लास्ट में हम इसको करेंगे।
तो निश्चिंत रहिए, आपके पूरे प्रश्न कराए जाएंगे। तो अब यहाँ पे ले लेते हैं जनरल अवेयरनेस के प्रश्न। जनरल अवेयरनेस और यहाँ पर जो आपका रहेगा करंट अफेयर के, इसके 20 प्रश्न हैं आपके पीटी में, वो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। तो इक्यासी में कहता है कि प्रसन्ति सिंह किस खेल से संबंधित है? तो प्रसन्ति सिंह जो हैं वो किस खेल से संबंधित है? तो इक्यासी का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा इस, वो हो जाएगा यहाँ पर सी, यानी कि वो बास्केटबॉल से संबंधित है। बास्केटबॉल इतना फेमस नहीं इंडिया में, इसीलिए से इनके व्यक्तियों को भी आप नहीं जानते होंगे, लेकिन यहाँ पर फेमस पर्सनालिटी ही पूछी जाती है, तो ये पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बयासी कहता है कि ग्रीम ब्रदर्स द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? तो ग्रीम ब्रदर्स द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है, बयासी का राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि द गोल्डन बर्थ, इसका राइट आंसर हो जाएगा गोल्डन बर्ड। क्वेश्चन तो गाइस यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तिरासी जो कहता है कि निम्नलिखित में से किसने एक ही विषय में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए थे? तो ऐसा करने वाले व्यक्ति थे जॉन बर्दीन। तो जॉन बर्दीन को एक ही विषय में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुए थे। क्वेश्चन नंबर तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौरासी की बात कर लेते हैं। तो स्पेन की राजधानी क्या है? तो स्पेन की राजधानी जो है मैड्रिड है, इसको याद रखिएगा, स्पेन की राजधानी मैड्रिड है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं पचासी कहता है कि हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान स्थित है पचासी का डी, यानी कि प्रयागराज, जिसको पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, तो यहाँ पर स्थित है हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान। यूपी का क्वेश्चन है, तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर छियासी कहता है किस भारतीय राज्य में ड्री त्यौहार मनाया जाता है? तो एक भारतीय राज्य जहाँ पर ड्री त्यौहार मनाया जाता है, और ड्री त्यौहार जो है वो कहाँ पर मनाया जाता है? छियासी का राइट आंसर ए हो जाएगा, या ये कहाँ मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में ड्री त्यौहार मनाया जाता है, इसको याद रखें। तो गाइस यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्तासी देखें तो क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो इसमें बोला गया है कि निम्नलिखित में से किसने विभिन्न विषयों में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए थे? तो इनका राइट आंसर हो जाएगा मैडम क्यूरी, यानी कि जो पिछला प्रश्न भी था उसमें भी इसका राइट आंसर मैडम क्यूरी ही होगा, तो उसमें जॉन बर्दीन नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बोला गया अट्ठासी में कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई थी? तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना जब हुई थी वह डेट थी 1916 में, यानी कि 1916 में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना करी गई थी, इसको याद रखें। और क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं, कहता है नवासी में कि विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति किसके पास है? तो विधानसभा का जो सत्रावसान होता है उसकी शक्ति यहाँ पर किसके पास के? तो नवासी का राइट आंसर सी हो जाएगा, वो हो जाएगा राज्यपाल, क्योंकि विधानसभा में जो आपका एक स्टेट लेवल पे जो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण होता है वो राज्यपाल होते हैं। तो विधानसभा जो होती है आपको पता है जहाँ विधायक चुने जाते हैं, तो उसमें क्या है राज्यपाल इसका सत्रावसान करने की शक्ति रखता है। क्वेश्चन नंबर नब्बे कहता है कि यूक्रेन की राजधानी क्या है? तो यूक्रेन की जो राजधानी यहाँ पूछी गई है उसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका नब्बे का ए, यानी कि कीव जो है वो यूक्रेन की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख लेते हैं करंट अफेयर में। करंट अफेयर के आपके दस प्रश्न पूछे जाने हैं इस एग्जाम में, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इनको चलिए जल्दी से ले लेते हैं। तब यहाँ पे बोला गया कि सामयिकी में 91 में कहता है कि सावरकर कॉन्टेस्टेड लिगेसी 1924 से उन्नीस सौ छाछठ तक नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो हाल ही में ये पुस्तक पब्लिश करी गई, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बोला गया सावरकर कॉन्टेस्टेड लिगेसी 1924 टू 1966 इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो कौन है? वह है विक्रम संपत। विक्रम संपत के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई, इसको याद रखें। क्वेश्चन नंबर बानवे में कहता है कि भारत में पाए जाने वाले पहले कोविड नाइन्टीन वेरिएंट का नाम क्या है? तो अभी देखिए हाल ही में इस पर बहुत ही ज़्यादा चर्चा हुई थी। तो भारत में जो सबसे पहला कोविड नाइन्टीन का वेरिएंट पाया गया उसको नाम दिया गया यहाँ पर ए, यानी कि कप्पा एंड डेल्टा, इसका नाम दिया गया कप्पा एंड डेल्टा वेरिएंट। तो हाल ही में आज के न्यूज़पेपर में खबर थी जिसमें बोला गया कि पहला यहाँ पर एक डेल्टा वायरस पाया गया न्यूजीलैंड में, तो उन्होंने सात दिन का लॉकडाउन लगाया, सिर्फ एक वायरस वाले व्यक्ति को पाया गया था कोरोना पीड़ित। क्वेश्चन नंबर तिरानवे कहता है कि वर्ष 2020-21 में भारत की अर्थव्यवस्था में कितने परसेंट की गिरावट हुई है? तो यहाँ पर देखिए तिरानवे में तो 2020-21 में जो अर्थव्यवस्था में गिरावट आई वो कितनी आई थी? तो तिरानवे का बी यानी कि 7.3 परसेंट की गिरावट आई है, ये निगेटिव में जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा जो टोटल इकोनॉमी में ग्रोथ में जो गिरावट आई है वो 7.3 परसेंट है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं चौरानवे कहता है कि ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक को अध्यक्षता किसने की? तो ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की जो अध्यक्षता की, ब्रिक्स आपको पता है कि यहाँ पर देशों का संगठन है, तो उसकी अध्यक्षता यहाँ पर किसने करी? तो चौरानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, यानी कि एस जयशंकर जो यहाँ पर क्या है विदेश मंत्रालय के मंत्री थे, तो इनका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन पंचानवे कहता है कि कौन सा राज्य स्कूल व कॉलेज पाठ्यक्रम में आपदा और महामारी प्रबंधन को शामिल करेगा? तो देखिए आपदा और महामारी का मतलब क्या है, जैसे अभी कोरोना महामारी थी और आपदा में बाढ़ वगैरह से जितनी भी आपदाएं आती हैं तो उसको शामिल किया जाएगा स्कूल के पाठ्यक्रम में, उसमें उनसे निपटने के लिए प्रावधान या फिर उनको यहाँ पर जानकारी दी जाएगी किस तरीके से इससे जागरूकता हासिल हो। तो पंचानवे का राइट आंसर सी, यानी कि उड़ीसा में अभी आपको पता है कितने सारे तूफान ने वहाँ पर तबाही मचाई, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा पंचानवे का सी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छियानवे कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ में किसे शामिल किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ में किसे शामिल किया गया है? तो वो राइट आंसर हो जाएगा छियानवे का बी, यानी कि आर एस सोढ़ी। गाइस यहाँ पे जो राष्ट्रीय डेयरी महासंघ है, दूध संसाधन जो है वो कहाँ पर? हरियाणा में स्थित है अपने यहाँ। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे कहता है कि दूसरा यूएन सतत परिवहन सम्मेलन 2021 कहाँ पर आयोजित किया गया? देखिए यूएन के द्वारा सतत परिवहन सम्मेलन पहला आयोजित किया जा चुका है, ये दूसरा था 2021 में, तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया? सत्तानवे के राइट आंसर डी, यानी कि चाइना की राजधानी बीजिंग में इसको क्या किया गया है? आयोजित किया गया है। तो यहाँ पे देख लेते हैं राइट आंसर क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे में कहता है कि आपका हाल ही में किस राज्य में इंजीनियरिंग व मेडिकल कॉलेज में लड़कियों को तैंतीस परसेंट आरक्षण दिया गया? यानी कि एक राज्य जहाँ पर इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में जो नीट और आईआईटी के लिए बच्चे जाते हैं उनमें लड़कियों को तैंतीस परसेंट आरक्षण दिया गया है। तो अट्ठानवे का राइट आंसर डी, यानी कि तैंतीस परसेंट सीटें जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ लड़कियों से भरी जाएंगी, वो आरक्षित कर दी गई हैं, चाहे वो नंबर ज़्यादा लाएं चाहे ना लाएं, लड़कियों को तैंतीस परसेंट लिया जाएगा। अट्ठानवे का जो राइट आंसर है आपका डी हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न देखें तो गाइस अगले प्रश्न पर नजर डालते हैं। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे कहता है किस राज्य ने कोविड मुक्त गांव प्रतियोगिता की घोषणा करी है? तो यहाँ पर एक राज्य है जिसने कहा है कोविड मुक्त गांव की प्रतियोगिता की घोषणा करी। तो निन्यानवे का राइट आंसर क्या डी। महाराष्ट्र में ये किया गया कि महाराष्ट्र के जितने गाँव हैं उनमें एक जागरूकता फैलाने के लिए कोविड मुक्त गांव प्रतियोगिता का प्रारंभ किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सौ कहता है कि अफ्रीकी संघ ने हाल ही में किस देश की सदस्यता को निलंबित कर दिया कर दिया है? तो अफ्रीका संघ जो है आपको पता है कि अफ्रीका कंटिनेंट जो उसमें बहुत सारे देश हैं, तो उसमें एक देश की सदस्यता को निलंबित कर दिया। सौ का राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि जो माली गणराज्य है उसको यहाँ पर निलंबित कर दिया गया। फिलहाल उसको अभी भी देश का दर्जा नहीं दिया गया है, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ये सौ हो गया। अब चलिए अगले प्रश्नों के चलिए, क्योंकि हमने जीएस का पूरा सेक्शन यहाँ पर कंप्लीट कर दिया है। गाइस पाँच नंबर का आपका यहाँ पर समान हिंदी के प्रश्न पूछे जाने हैं। तो कहता है छप्पन में कि शेष स्मृतियाँ के लेखक कौन है? तो शेष स्मृतियों के जो लेखक हैं इसमें से वो कौन है? तो पचपन का यहाँ पे छप्पन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी रघुवर सिंह के द्वारा शेष स्मृतियाँ लिखी गई हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तावन कहता है कि आविर्भाव का सही विलोम क्या होगा? तो आविर्भाव का सही विलोम शब्द क्या होगा? तो सत्तावन का यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, यानी कि तिरोभाव। तिरोभाव इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन कहता है कि अलंकेश का पर्यायवाची क्या है? तो अलंकेश का जो पर्यायवाची है वो देख लेते हैं। तो अट्ठावन का जो राइट आंसर है गाइस वो हो जाएगा सी, यानी कि कुबेर। कुबेर इसका राइट आंसर हो जाएगा जो अलंकेश का पर्यायवाची है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे उनसठ कहता है कि कदम्ब कदम का समश्रुत भिन्नार्थक शब्द कौन सा है? यानी कदम्ब और कदम का जो सही मिलान किया गया है नीचे, इसका अर्थ क्या होता है वो देख लेते हैं। अब यहाँ पे उनसठ में अगर ध्यान से देखिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा डी, यानी कदम एक वृक्ष होता है और कदम का मतलब होता है पैर से एक कदम चलना, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं साठ। साठ में बोला गया कि निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है ये बोला गया है। तो साठ में अगर यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपका जो बी ऑप्शन इसको पढ़ेंगे तो कहता है कि राम सीता और लक्ष्मण वन को गए, यही सही है। ठीक है, ये सही है। बाकी अगर यहाँ पे देखें उसने अपने प्राण की बाजी लगा दी थी, ये गलत है। सारे के सारे यहाँ कहीं ना कहीं गलत हैं ग्रामेटिकली, लेकिन यहाँ पे जो आपका बी है ये बिल्कुल सही है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। गाइस पीटी में अभी पाँच नंबर का आपका समान अंग्रेजी से प्रश्न आने हैं, पाँच प्रश्न आने हैं समान अंग्रेजी में। समान अंग्रेजी में पैसे जाएगा और हो सकता है एक दो आपके ग्रामर के भी प्रश्न डाल दिए जाएं। तो इकहत्तर में कहता है कि the top ranking student dash his success in his studies to his headmaster guidance, यानी कि बोला जो टॉप करते हैं स्टूडेंट वो अपने हेडमास्टर की गाइडेंस की वजह से यहाँ पर टॉप करते हैं। तो यहाँ पे जो डैश में फिल किया जाएगा वो क्या किया जाएगा, तो इकहत्तर का यहाँ पे होगा एट्रीब्यूट। एट्रीब्यूट्स यहाँ पर बिल्कुल सही अप्रोप्रिएट यहाँ पर जो वर्ड मीनिंग है वो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर जो बहत्तर कहता है, इसमें बोला गया है कि I do not dash with the views expressed in your newspaper. तो ये बोला गया है कि यहाँ पर आई डू नॉट, तो यहाँ पे कहता है कि जो आपके न्यूज़पेपर में दिया गया उसका व्यूज एक्सप्रेस नहीं करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला है, बहत्तर में जो अप्रोप्रिएट भरा जाएगा वो हो जाएगा डी, यानी कि कनकर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर कहता है कि the communist represents the dash of everything noble that we have inherited from our culture and history. तो यहाँ पे इसका क्या भरा जाएगा, तिहत्तर में जो अप्रोप्रिएट होगा वो हो जाएगा एंटीथेसिस, एंटीथेसिस यहाँ पे भरा जाएगा, ये इसका अप्रोप्रिएट वर्ड मीनिंग होगा। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पचहत्तर जो पैसेज से आएगा। पैसेज में क्या है, आपको एक पैसेज पढ़ना है, छोटा सा पैसेज है, वीडियो पॉज करके इसको पढ़ें, उसके बाद यहाँ पे इसके आंसर ले लेते हैं। तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, पढ़ लीजिए, बहुत छोटा सा पैसेज है। तो the last half of my life has been lived in one of those painful epochs of human history, इस तरीके से है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं आपने इसको पढ़ लिया होगा, वीडियो पॉज करके, छोटा सा दो मिनट का था। अब यहाँ पे इसका जो पहला प्रश्न कहता है इसमें चौहत्तर में कि the author feel sad about the later part of his life because, तो बोलता है कि जो ऑथर है, जो इसका राइटर है, वो यहाँ पर अपने जो later part of his life के लिए वो बहुत ही दुखी होता है। वो किस वजह से होता है, चौहत्तर में अगर यहाँ पे अभी हमने पढ़ा कि the world was painfully disturb during that period of time, यानी कि उस पीरियड के जो जो उसको बहुत दुख देता है, उस समय क्या था, पूरा देश, पूरा वर्ल्ड जो विश्व था वो पेनफुली डिस्टर्ब किया गया था। तो यहाँ पे ये पैसेज में आपको देखने को मिला। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर कहता है कि the victories of the past, तो कहता है the victories of the past, जो इतिहास की जो लड़ाइयाँ जीती गई हैं, जो विक्ट्रीज हैं, जो विजय हैं, वो क्या है, जो पचहत्तर का बी हो जाएगा proved to be temporary events. तो बोला गया है कि जो इतिहास की लड़ाइयाँ हैं वो क्या करती हैं, प्रूव करती हैं टेम्परेरी इवेंट्स को। ये पचहत्तर का राइट आंसर बी हो गया, ये हमने अभी यहाँ पे पढ़ा हुआ था। अब यहाँ पे देख लेते हैं कुछ आपके तर्क एवं तर्क शक्ति से, यानी कि पांच प्रश्न आपके रीजनिंग के आएंगे। अब पांच प्रश्न रीजनिंग के आएंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे देखें, अब छिहत्तर में क्या बोला गया है कि दिनेश को इस वर्ष अपने वेतन में सबसे अधिक वेतन वृद्धि प्राप्त होती है क्योंकि उन्होंने अपने विभाग में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया था और अपने सभी लक्ष्यों को हासिल किया था। इस कथन से निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वानुमान निहित नहीं है। अब ये जो आपका कथन दिया, हमने पूरा कथन पढ़ा अभी दिनेश को लेकर के, तो इसका बोला गया कौन सा पूर्वानुमान जो है वो सही नहीं है यहाँ पर। अब यहाँ पे छिहत्तर में अगर हम आपको दिखाएं तो पहला कहता है कि उच्च वेतन वृद्धि के लिए कार्यस्थल पर उच्च प्रदर्शन की आवश्यकता होती है, ये सही है, ये इसके हिसाब से सही है। फिर यहाँ पे ये बोला निष्कर्ष की तय गए लक्ष्य को हासिल करने का अर्थ कार्यस्थल पर उच्च प्रदर्शन होता है, ये भी सही है, क्योंकि देखिए कथन और निष्कर्ष के प्रश्न पिछले बार भी यूपी ट्रिपल सी के एग्जाम में बहुत पूछे गए थे, तो यहाँ पर भी पूछेंगे, अवधारणा, पूर्व अवधारणा, कथन, कार्रवाई, ये सब। अब यहाँ पे जिसका सी वाला है, यानी कि दिनेश के अन्य सहयोगियों में से किसी ने भी अपने निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया, यही गलत है, यानी कि यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी यहाँ पे जो तीन है ये निहित हैं, यानी कि ये कथन आपके सही निकलते हैं। क्वेश्चन नंबर अगले देखें। अब क्वेश्चन नंबर जो आपका सतहत्तर कहता है कि निम्नलिखित प्रश्न को पढ़ें और निर्धारित करें कि इसका उत्तर देने के लिए विकल्पों में से किस अतिरिक्त सूचना की आवश्यकता है। अब यहाँ पर इसको तो आप अपने हिसाब से करेंगे क्योंकि ये एक रिलेशन का प्रश्न है, तो इसको आप देखेंगे, उसके बाद यहाँ पे नीचे आप देखेंगे कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा, तो इसको आप अपने आप कर लीजिएगा क्योंकि ये रिलेशन का है। तो यहाँ पे देखिए बिना बोर्ड के ये क्वेश्चन सॉल्व कराना पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि फ़ोन पे इतना स्पेस मिल नहीं पाता। अब यहाँ पे अठहत्तर में देखें तो कहता है असंगत का चयन करना है। असंगत का मतलब होता है जो विषम है यहाँ पर, तो विषम क्या है वो देखना है आपको। तो यहाँ पे अगर देख लेते हैं ये आपका तीन ग्यारह की दी है, पाँच तेरह, आठ सोलह, फिर चौदह चौबीस का दिया है, तो इसको किस तरीके से विषम छांटेंगे। तो गाइस अगर यहाँ पहले ऑप्शन पर डालते तो ग्यारह में से अगर तीन घटाएंगे तो बचेगा आठ, फिर सोलह में से आठ घटाएंगे बचेगा आठ, फिर आठ में से तेरह में से पाँच घटाएंगे बचेगा आठ, लेकिन चौबीस में से दस बचाएंगे तो बचेगा कितना दस। तो यही यहाँ पर भिन्न हो जाएगा क्योंकि डी यहाँ पर अलग पैटर्न है, इसमें आपको आठ नहीं आएगा। अब क्वेश्चन नंबर उन्यासी कहता है कि किसी के कोड में जो का आर इस तरीके से कोड किया गया इसको, फिर यहाँ पे इसको कोड किया गया इससे, फिर इसको कोड किया गया इससे, तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा आप सॉल्व करेंगे तो आपका जो उन्यासी का राइट आंसर है वो बी आ जाएगा, यानी कि आर, यानी कि गो को कोड किया जाएगा आर ए से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस। अगले क्वेश्चन में देखें तो कहता है यहाँ पे नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम आपको बताना है। सार्थक क्रम क्या होगा वो आपको बताना है। तो आप सभी को पता होगा कि सबसे छोटी क्या होती है, सेल होती है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका सेल आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पे आपका ऊतक हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपका अंग हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो होता है ग्रुप ऑफ टिश्यू यानी ग्रुप ऑफ ऊतक जो होता है उसको अंग कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थ्री वन टू, यानी कि थ्री पहले आएगा, कोशिका होगी, फिर यहाँ पे टिश्यू बनेंगे, फिर जाकर यहाँ पे अंग बनेगा। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्नों की ओर यहाँ पे चल। तो गाइस अब क्या है, अब आपका अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन एवं विश्लेषण, यानी कि दो गद्यांश आपके पूछे जाएंगे, एक पाँच नंबर का और अगला भी पाँच नंबर का, यानी कि टोटल दस नंबर का आपका हिंदी गद्यांश में आना है। तो इसमें क्या करना है, आपको ये पैसेज पढ़ लेना है, उसके बाद यहाँ पे इसके आंसर देना है। तो ये पैसेज जो है आप देख सकते हैं, आपको पढ़ लेना है, सिर्फ दो मिनट का टाइम आपको मिलेगा, ठीक है। आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए, फिर इसके आंसर करते हैं। तो उम्मीद है ना आपने पूरा पैसेज पढ़ लिया होगा, बहुत आसानी से दो मिनट का ही काम था इसको पैसेज को पढ़ना, जो यहाँ पर राजस्थान के जो ऊँट होते हैं उनके बारे में कहा गया है। अब यहाँ पे इकसठ में जो प्रश्न पूछा गया है, बोला गया है कि ऊँट एक सप्ताह से अधिक तक बिना पानी पिए चल सकता है। तो ऊँट जो है एक सप्ताह से अधिक तक बिना पानी पिए चल सकता है क्योंकि इसके एक या दो कुबड़ होते हैं, ठीक है, जिसमें वह पानी बहुत भर सकता है, इसी वजह से यहाँ पे चल सकता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बासठ में कहता है कि पैरा में अपरिहार्य शब्द का अर्थ क्या है। तो पैरा में जो अपरिहार्य लिखा गया है उसका मतलब क्या होता है। तो बासठ का अगर यहाँ पे ध्यान से देखें तो हो जाएगा बी, यानी अपरिहार्य का मतलब होता है महत्वपूर्ण। ये प्रश्न ग्रामर का भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ कहता है कि ऊँट अपनी नाक और आंखें को रेत से कैसे बचाता है।
जो ऊँट होता है वो अपनी नाक और आँख को रेत से कैसे बचाता है? तो देखिए हमने पैसेज में पढ़ा कि ऊँट के पास ये खासियत होती है कि उसकी लंबी बरोनियाँ और नाक बंद रखने की क्षमता होती है उसके अंदर, उसी वजह से वहाँ पर रेत से बचता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौंसठ कहता है कि इस अनुच्छेद के लिए सबसे उपयुक्त शीर्षक क्या है? इस अनुच्छेद को हमने पढ़ा जिसमें आप देख सकते हैं कि राजस्थान में जो ऊँट पाए जाते हैं जो, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होगा, इसका शीर्षक क्या होगा उपयुक्त? चौंसठ का डी हो जाए, यानी कि मरुस्थल का जहाज ऊँट, क्योंकि इसको यहाँ पे रेगिस्तान का जहाज़ कहा जाता है, तो मरुस्थल का जहाज ऊँट ये उपयुक्त शीर्षक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ कहता है कि रात में अपने छिद्रों से कौन सा पशु बाहर निकलता है? तो रात में जो अपने छिद्रों से पशु बाहर निकलता है वो कौन सा निकलता है? पैंसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, यानी कि रेगिस्तानी छिपकलियाँ जो होती हैं वो रात में निकलती हैं, क्योंकि वहाँ पर रात में टेम्परेचर डाउन हो जाता है, इसी वजह से। ये हमने पूरा पैसेज में पढ़ा था। अब अगला पैसेज देख लेते हैं जो गद्यांश नंबर दो है। तो यहाँ पर एक कन्याकुमारी से रिलेटेड है, तो इसको भी वीडियो पॉज करके आप पढ़ लीजिए। छोटा सा पैसेज है, दो मिनट का काम है। चलिए पढ़ लेते हैं। तो उम्मीद है आपने इस पैसेज को भी आसानी से पढ़ लिया होगा, बहुत छोटा सा पैसेज था। तो क्वेश्चन नंबर छाछठ कहता है कि कन्याकुमारी एक सुंदर स्थल है क्योंकि, तो कन्याकुमारी एक सुंदर स्थल है क्योंकि क्योंकि यहाँ पर जो है यह तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, इसीलिए बहुत ही सुंदर स्थल माना जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सतहत्तर जो पैसेज में पूछा गया कि कन्याकुमारी में सूर्योदय पूर्व में, ठीक है, तो सूर्योदय पूर्व में, अब यहाँ पे देख लेते हैं इसके आगे क्या चीज़ पूर्ण करेगी, तो ये हो जाएगा डी, यानी कि प्रशांत महासागर से होता है। कन्याकुमारी में सूर्योदय पूर्व में प्रशांत महासागर से होता है, यही तो हमने अभी पैसेज में पढ़ा है। अब पैसेज का जो यहाँ पे अड़सठ कहता है, अड़सठ में है कि भारत में केवल कन्याकुमारी एक ऐसा स्थल है जो, तो भारत में केवल ऐसा कन्याकुमारी जहाँ सूर्य को समुद्र से उदित होकर समुद्र में ही डूबते देखा जा सकता है, यानी कि समुद्र से ही देख सकते हैं कि समुद्र से दिखता है, ऐसा प्रतीत होता है कि समुद्र से ही सूर्योदय हो रहा है और वहीं पे सूर्यास्त हो रहा है। तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे उन्यास उनसत्तर जो पूछा गया इस पैसेज से, क्योंकि पैसेज बहुत आसान होते हैं, दस नंबर तो आप सब लोग करके ही आएंगे हंड्रेड टेन परसेंट। तो कन्याकुमारी के सौंदर्य का आनंद लेने का सबसे अच्छा समय कौन सा है? तो कन्याकुमारी के सौंदर्य का आनंद लेने का जो सबसे अच्छा समय है अड़सठ में, वो आपका है डी, यानी कि ये जो आपका हो जाएगा कि सूर्योदय एवं सूर्यास्त का समय जो होता है सबसे अच्छा वहाँ पे मनमोहक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्तर कहता है आपका, कहता है कि सत्तर में कन्याकुमारी में पूर्णिमा के दिन एक ही समय में आग के दो गोलों को देख सकते हैं, इसका अर्थ है क्या है? तो कन्याकुमारी में जब पूर्णिमा होती है तो एक ही समय में आग के गोलों को देखा जा सकता है, इसका मतलब ये होता है कि एक ही समय में पश्चिम में सूर्यास्त और पूर्व में चंद्रोदय देख सकते हैं, यानी कि सूर्यास्त होता रहेगा और चांद भी निकलेगा। पूर्णिमा के दिन क्या होता है पूरा चांद निकलता है, इसीलिए बोला गया कि यहाँ पर आग के दो गोले देख सकते हैं। ये यहाँ पर इस पैसेज में आपको दिया हुआ था। तो पैसेज हमने कंप्लीट कर लिए दस, बाकी अब हमारे पास बचा क्या है, सिर्फ और सिर्फ डीआई का पोर्शन बचा है बीस नंबर का। तो डीआई का पोर्शन जो है वो चलिए देख लेते हैं किस तरीके आपका आएगा।
गाइस डीआई के प्रश्न में अगर देखें तो पहला आपके यहाँ पे पाई चार्ट में दिया हुआ है। तो पाई चार्ट में आपको कुछ इस तरीके से चीज़ें दी हुई हैं, ए बी ओ और ए बी यहाँ पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे ब्लड ग्रुप एक्चुअली दिए हुए हैं। तो कहता है कि उन रक्तदाताओं की संख्या बताइए जिनका रक्त समूह ओ है। तो जिनका रक्त समूह ओ है उसको हम कैसे यहाँ पे इसको निकालेंगे, तो आप देख लेते हैं। ओ का हमारा यहाँ पे कितना एंगल दिया हुआ, एक हज़ार जी, माफ़ कीजिएगा, सौ पॉइंट आठ डिग्री यहाँ पर दिया हुआ है। अब सौ पॉइंट आठ डिग्री दिया हुआ है तो टोटल कितना होता है इसका, टोटल होता है आपका तीन सौ साठ, बिल्कुल होता है। तो नीचे तीन सौ साठ रखेंगे और गुणा यहाँ पे क्या करेंगे, आप कर देंगे इसको डेढ़ सौ। अब डेढ़ सौ क्यों करेंगे, क्योंकि बाकी जो बच्चा कितना है वो आपका डेढ़ सौ है। अब यहाँ पे इसको काट लेंगे, काटने के बाद जो आपकी वैल्यू आ जाएगी वो बयालीस आ जाएगी। तो टोटल जो है वो बयालीस लोग हैं, यानी कि ओ ग्रुप जिनका है वो टोटल बयालीस लोग हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए सैंतीस कहता है कि ऐसे कितने रक्तदाता हैं जिनका रक्त समूह या तो ए है या तो बी है। अब ऐसे कितने लोग हैं या जिसका ए है या तो बी है। अब यहाँ पे देख लेते हैं सैंतीस में, तो अब यहाँ पे ध्यान से देखिए तो कहता है ये तो ए है या तो बी है। तो अगर हम बी वालों की बात कर लेते हैं, ठीक है, अगर बी वालों की बात करें तो वो कितना हो जाएगा, एक सौ उनतीस पॉइंट छः बटे तीन सौ साठ, ठीक है, प्लस बहत्तर यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद क्या हो जाएगा, गुणे डेढ़ सौ तो हम करेंगे ही। अब यहाँ पे बोला या तो ए है या तो बी है, ये आपका हो गया। उसके बाद इसको हम अगर सॉल्व कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा, ये चौरासी आपका आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ए का बहत्तर था और ये बी के वैल्यू है एक सौ उनतीस पॉइंट छः डिग्री। तो हमने यही तो किया है, उन दोनों को जोड़ लिया क्योंकि ए या बी की संभावना पूछ रहा है, तो चौरासी जो है लोग वो हो जाएंगे इसके राइट आंसर। अब यहाँ पे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अगले। तो गाइस अगर क्वेश्चन नंबर अड़तीस में नजर डालते हैं तो कहते हैं कितने परसेंट रक्तदाता ऐसे हैं जिनका रक्त समूह ए बी है। अब ए बी है वो देख लेते हैं, तो सिंपल सा आपका कितना है टोटल उनका, उनका है सत्तावन पॉइंट छः। अब देखिए पाई चार्ट में सत्तावन पॉइंट छः तो दिया हुआ है। अब यहाँ पे तीन सौ साठ कर लेंगे, गुणे यहाँ पे डेढ़ सौ कर लेंगे। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो आपका राइट आंसर कितना आ जाएगा, सोलह परसेंट आ जाएगा। तो यानी कि सोलह परसेंट ऐसे व्यक्ति हैं जिनका रक्त समूह ए बी है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे उनतालीस कहता है, उनतालीस में कहता है कि रक्त समूह ए और रक्त समूह ए बी के रक्तदाताओं का अनुपात क्या है। तो अब रक्त समूह ए और रक्त समूह ए बी के रक्तदाताओं का अनुपात जो है उनतालीस में क्या हो जाएगा, तो आप देखिए इसका रक्त ए और रक्त ए बी के रक्त का अनुपात कितना आ जाएगा, टोटल कितना है आपका, देखिए ए का कितना है, ए का भैया बहत्तर है, ठीक है, और आपका नीचे कितना हो जाएगा, ए बी का कितना है, ए बी का सत्तावन पॉइंट छः है। अब इसको ऊपर नीचे तो रखना था, अब इसको काटेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, पाँच अनुपात चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस कहता है कि रक्त समूह ए वाले रक्तदाताओं की संख्या कितनी है।
अब ए वाले रक्तदाताओं की संख्या पूछा है, ए की वैल्यू कितनी है, बहत्तर है, इनको तीन सौ साठ कर देंगे और यहाँ पे गुड़े में कितना कर देंगे, डेढ़ सौ कर देंगे, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका राइट आंसर तीस आ जाएगा। तो बहुत ही आसान से पाई चार्ट के प्रश्न होते हैं। अगला देखिए, अगले में क्या बोला गया है, यहाँ पर एक डंडा आरेख दिया हुआ है। तो इस दंडारेख में क्या है, दुर्घटनाएं की संख्या दी हुई है और ये नीचे आपके जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून के मंथ दिए हुए हैं। तो कितनी दुर्घटनाएं हुई, जैसे जनवरी में कितनी पच्चीस हुई, फरवरी में उन्नीस हुई, तो इस तरीके से दिया हुआ है। अब इसको हम यहाँ पे पहला प्रश्न देखें। पहले प्रश्न में बोला गया कि अप्रैल माह में हुए दुर्घटनाओं की संख्या शहर में कुल दुर्घटनाओं का कितना परसेंट है। अब जो अप्रैल माह में हुई, अप्रैल में देखिए कितनी हुई, तिरालीस हुई। अब टोटल कितना हो जाएगा उसको काउंट कर लेंगे। तो अब गाइस जो देखिए अप्रैल में कितना हुआ, अप्रैल में हुआ तिरालीस और टोटल कितना हो जाएगा, टोटल यहाँ पे सबको काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ उन्यासी। तो एक सौ उन्यासी जो है उसका तिरालीस का परसेंटेज ही तो पूछा है, तो तिरालीस को ऊपर रखेंगे, टोटल यहाँ पे नीचे रखेंगे और इसको हम यहाँ पे काट देंगे। तो काटने के बाद जो लगभग हमारी वैल्यू आएगी वो चौबीस परसेंट आ जाएगी। तो ये इस तरीके से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस कहता है कि फरवरी माह में दुर्घटनाओं की कुल संख्या में कितने परसेंट परसेंट की कमी आई है। तो अब देखिए यहाँ पे पूछा गया कितने परसेंट की आपकी कमी आई है फरवरी माह में। अब फरवरी माह में कमी का क्या होता है, अब देखिए जनवरी में पच्चीस थी और यहाँ पे फरवरी में उन्नीस हो गई, तो कमी कितनी आई है, कमी आई है छः की। तो छः कितने पे कमी आई है, पच्चीस थी ना, इसी से अब यहाँ पे गुणा सौ कर देंगे, सिंपल सा है, पच्चीस चक्कू काट देंगे सौ, छः चौक चौबीस, तो चौबीस परसेंट की कमी आई। ये देख लीजिए, बिल्कुल बहुत ही आसान से हलवा प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अगला देखिए तिरालीस कहता है कि जनवरी और मई माह में हुए दुर्घटनाओं का औसत क्या है। अब जनवरी और मई की वैल्यू देखें, जनवरी में यहाँ पच्चीस है, मई में कितना है पैंतीस है, तो पच्चीस और पैंतीस कितना हो जाएगा, इसको जोड़ के देखेंगे तो साठ हो जाएगा। अब यहाँ पे औसत क्या है, दो ही का निकालना है, मई और जनवरी का, यानी दो मंथ का औसत है, नीचे दो रखेंगे तो तीस इसका राइट आंसर आ जाएगा, तीस यहाँ पे इसका औसत हो जाएगा, यानी कि जनवरी और मई में तीस व्यक्ति मरे औसतन। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं। अगले में कहता है कि चौवालीस में वर्ष के शुरू के छः माह में हुए दुर्घटनाओं का औसत क्या है। अब वर्ष के छः माह में, छः माह में आपको दी है वैल्यू सारी की सारी दे रखी है, देख लीजिए छः माह की वैल्यू दी है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक। तो हमने इसका टोटल काउंट किया, कितना आया था, एक सौ उन्यासी आया हुआ था इन टोटल का। टोटल इतनी दुर्घटनाएं हुई थी। अब औसत पूछा गया है तो औसत बताने के लिए क्या करेंगे, जितने महीने दिए हैं उतना कर लेंगे। तो यहाँ पे छः महीने दिया है, छः से इसको डिवाइड कर देंगे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उनतीस पॉइंट तिरासी, उनतीस पॉइंट तिरासी इसका राइट आंसर हो गया। बहुत ही आसान था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पैंतालीस कहता है किस माह शहर में दुर्घटनाएं सबसे अधिक हुई। अब यहाँ पे देखिए किस माह शहर में दुर्घटनाएं सबसे अधिक हुई, भैया साफ साफ आपको दिख रहा है अप्रैल में जो दुर्घटनाएं वो सबसे अधिक हुई, यानी कि तिरालीस इसका राइट आंसर है। तिरालीस दुर्घटनाएं हुई अप्रैल में, तो अप्रैल इसका राइट आंसर हो गया। अब यहाँ पे देखिए कितने आसान से प्रश्न थे, हमने कर लिए।